हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल और आप लोगों के सामने स्टॉक लेके आ गया हूं Vodafone Idea लिमिटेड। अब देखिए Vodafone Idea के अंदर क्या हम बाइंग करें, क्या हम स्टॉक रिवर्सल जाने तक रुके, क्या एक छोटे स्टॉक के अंदर क्या प्रॉफिट बन सकती है, सभी के अंदर यही डाउट है दोस्तों। अगर आप मेरा पिछला वीडियो देख के सेवन एंड हाफ यानी सेवन पॉइंट फोर्टी पैसा के पास एंट्री करके रुके होंगे तो मेरे target correct ten rupees level के पास थे, वो कल ही के दिन अचीव हो गए हैं टेन पॉइंट टेन। उसके बाद स्टॉक रिवर्सल ले चुका है दोस्तों। देखिए अब रिवर्सल ले चुका है, सभी लोग सोच रहे हैं कि क्या इधर बाइंग करें। हाँ दोस्तों, आप इधर भी बाइंग करके चल सकते हैं। टारगेट बस आप टेन रुपीज़ लगाइए, ना इलेवन लगाइए, ना ट्वेल्व लगाइए। लॉन्ग टर्म टारगेट्स के लिए ट्वेल्व, फोर्टीन, एटीन, नाइनटीन तक भी आप लेवल्स लगा सकते हैं Vodafone Idea के अंदर। पर शॉर्ट टर्म टारगेट्स के लिए आपको कवर करने के लिए कैपिटल भी होना होगा। अगर आप पूरा कैपिटल लगा देंगे तो भी आपका कैपिटल इधर स्टक हो जाएगा। ऐसे प्रॉब्लम्स होती ही रहती है छोटे स्टॉक्स के अंदर। तो इसके लिए आपका जो भी कैपिटल होगा उसके अंदर चार पार्टीशन करके ओनली एक पार्टीशन का ही आप Vodafone Idea खरीद के रख लीजिए। कल के दिन जा रहा है सेवन फिफ्टी यानी सेवन पॉइंट फाइव जा रहा है, सेवन पॉइंट सिक्स जा रहा है, जब भी इसके अंदर एंट्री लीजिए, वरना इसके अंदर एंट्री मत लीजिए। अगर आप एंट्री लेना भी चाहते हैं ये लेवल पे जो आज के दिन क्लोजिंग दिया है स्टॉक ने, तो लेके एवरेज करने के लिए थोड़ा सा अमाउंट रख लीजिए। एवरेज आपका बस वन पॉइंट एटी पैसा पे होगा, यानी अगर आपने सेवन पॉइंट फिफ्टी पैसा पे लिया है तो ये स्टॉक गिर गया है तो आपको फाइव पॉइंट एटी पैसा पे इसे एवरेज करना होगा दोस्तों। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करते वक्त दोस्तों बेल आइकॉन को हिट करके नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक करिए, क्योंकि कभी भी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिलता ही रहेगा। दोस्तों आज का दिन है फर्स्ट सितंबर ट्वेंटी ट्यूसडे। Idea का क्लोजिंग प्राइस है दोस्तों एट पॉइंट एट फाइव। आज इसका डे हाई है ten point nine five and day low है जीरो सेवन पॉइंट सिक्स फाइव। देखिए दोस्तों आज के दिन भी हम लोगों को बाइंग अपॉर्चुनिटी मिली थी। अगर आप मेरा पिछला वीडियो देखे होगे तो आप इधर बाई कर चुके होते दोस्तों। अब देखिए दोस्तों मैं पिछला वीडियो पिछला वीडियो बार बार बता रहा हूँ, आप सोच रहे होंगे मैं फेंक रहा हूँ, तो देखिए आप हंड्रेड परसेंट बता सकता हूँ। आप जाके मेरा पिछला वीडियो देख लीजिए, आपको प्रूफ भी मिल जाएगा, आपको इसके अंदर स्टैंडर्ड लेवल पे कैसा ट्रेड करे उसका लेवल भी मिल जाएगा दोस्तों। इसीलिए बता रहा हूँ, मेरे पिछले वीडियो में बताया था इसके अंदर लेवल अचीव होंगे ही होंगे। पर देखिए आज के दिन भी टेन पॉइंट नाइन फाइव पैसा जाके जो इसने रिवर्सल लिया है जीरो सेवन पॉइंट सिक्स फाइव जो इसके अंदर अभी तक हुआ नहीं, बस इसके अंदर हमें नाइन्टी पैसा टू एटी पैसा ही ट्रेड होता है एक दिन के अंदर। पर आज के दिन जो भी इसके अंदर प्राइस एक्शन बनी थी रिवर्सल की ही बनी है, आगे चल के भी रिवर्सल की बनेगी। जब आप इसके अंदर एंट्री लीजिए, जब तक इस स्टॉक के अंदर एंट्री लीजिए ही मत। अगर हमें ये जीरो जीरो सेवन पॉइंट फिफ्टी पैसा नहीं दे रहा है तो, क्योंकि इस लेवल पे हमें ज़्यादा प्रॉफिट नहीं बनेगी और इस लेवल पे हम लोग लेंगे भी तो स्टॉक रिवर्सल भी हो जाएगा, तो आगे आए तक बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा। उसमें भी छोटा स्ट्रैटेजी क्या मेंटेन करें आपको चार्ट एनालिसिस करते हुए बता दूंगा। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, लिंक को हिट करिए और ज्वाइन करिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। दोस्तों आप सभी का काम आसान करने के लिए, आप सभी के सवालों के लिए जवाब देने के लिए मैं सपोर्ट ले रहा हूँ इंस्टाग्राम का, यानी सोशल मीडिया का। Hyper Trade SB page है हम हमारा। आप क्या करिए, लाइव मार्केट के अंदर कभी भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं एज सुन एज पॉसिबल आपके मैसेज का रिप्लाई दूंगा। मैं क्यों इंस्टाग्राम का पेज लेके आया हूं दोस्तों, क्योंकि मेल के अंदर अगर टी मिस हो गया, डी मिस हो गया, एस मिस हो गया तो मुझे मैसेज नहीं आ रही है। ज़्यादातर सभी प्रॉब्लम, सभी को प्रॉब्लम हो रही है, इसीलिए मैं आप सभी के लिए इंस्टाग्राम पेज लेके आ गया हूँ। चलिए आगे बढ़ जाते हैं वीडियो के अंदर चार्ट एनालिसिस पे। दोस्तों जब ये कांस्टेंट लेवल चल रहा था, जब भी मैंने आपको वीडियो अपलोड करके बता दिया था कि दोस्तों बेफिक्र रहिए, इसके अंदर मिड रेंज चल रही है, इसके अंदर आपके लेवल अचीव हो जाएंगे। लेवल अचीव होने के बाद ही रिवर्सल होगा, जब तक इसके अंदर रिवर्सल देखने को नहीं मिलेगा। जो भी अप ट्रेंड में ट्रेड करता है, यानी अप लाइन को ब्रेक करते हुए, आरएसआई का अप ट्रेंड लाइन को ब्रेक करते हुए स्टॉक चलता है, उसे बॉटम लेवल कतई कभी भी पकड़ना ही होगा दोस्तों। इसीलिए आपको मैंने बता दिया था कि टेन रुपीज़ पे एग्जिट हो जाइए, होके स्टॉक के अंदर रिवर्सल आता हुआ देखे, उसके बाद बिलो एट रुपीज़ आप किधर भी बाइंग कर सकते थे, आपको बता दिया था दोस्तों। आज के दिन भी आप बिलो एट के अंदर भी एंट्री कर रहे हैं, आप किधर भी एंट्री कर रहे हैं, आपका एग्जिट होगा दस रुपये। और एक बात आपको बताना चाहता हूँ, कल के दिन भी मार्केट में जो भी रिवर्सल आया सेवन पॉइंट फिफ्टी पैसा पे आप एंट्री ले सकते हैं। अगर स्टॉक रिवर्सल जाता हुआ दिखा तो ही आप फाइव पॉइंट नाइन्टी पैसा या फाइव पॉइंट एटी पैसा के पास एवरेज करिए, इससे ज़्यादा इसके अंदर एवरेज मत करिए क्योंकि कैपिटल अटकने के चांसेस है। उसके बाद आपका ओवरऑल एवरेज बन जाएगा सिक्स पॉइंट फोर्टी फाइव पैसा के नज़दीक या सिक्स पॉइंट फोर्टी एट पैसा के नज़दीक एवरेज बन जाएगा। इस एवरेज के पास आप ऊपर जाता हुआ दिखा तो स्टॉक आप दस रुपये पे भी एग्जिट कर सकते हैं। अगर आपको प्रॉफिट मिल रहा है तो एट रुपीज़ नाइन रुपीज़ किधर भी आप एग्जिट हो जा सकते हैं दोस्तों। पर देखिए स्टॉक के अंदर जो भी रिवर्सल आने वाली है आगे चल के भी आने वाली है दोस्तों, क्योंकि ये बहुत फ्लक्चुएट हो रहा है। देखिए नॉर्मल ट्रेड में नहीं चल रहा है, जो हम लोग को देता था बीस पैसा तीस पैसा पचास पैसा देता था बस। उसके बाद जो आज एजीआर का जो न्यूज़ आया है उस पर भी स्टॉक के अंदर बहुत हम लोग को रिवर्सल देखने को मिला, बस उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। इसके अंदर आप ट्रेड करना चाहते तो जो मैं आपको लेवल्स बताई हैं, स्ट्रैटेजी बनाई है, उसके हिसाब से आप ट्रेड करिए।
ये मैं टारगेट निकाला हूँ कल ट्रेड करने के लिए मार्केट के अंदर, यानी सेकेंड सितंबर 2020 वेडनेसडे के लिए। कल के दिन बाइंग का पोजीशन बने, सेलिंग का पोजीशन बने, आप मेरे टारगेट लेके चल सकते हैं। अगर आप बिगिनर हैं, अगर आप स्टॉक मार्केट के लिए नए हैं, मेरे टारगेट मेरे लेवल्स के लिए भी नए हैं, तो बस आप पेपर ट्रेडिंग करते हुए देखिए कल मार्केट में स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना कम प्रॉफिट हो रहा है, आपको समझ में आ जाएगा।